दोस्तों, हमने चैनल पे एक वीडियो डाली थी जहां पे हमने बताया था कि कैसे घर पे बैठे-बैठे आप जियो के फिजिकल सिम को eSIM में कन्वर्ट कर सकते हैं। उस पे आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आए कि Airtel के लिए भी एक वीडियो बना दीजिए। वैसे तो हमने ऑलरेडी Airtel के ऊपर एक वीडियो बनाई हुई है, लेकिन अभी प्रोसेस बिल्कुल डिफरेंट हो चुका है, बहुत ही ईजी प्रोसेस हो चुका है। तो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आपको बताने वाले हैं। ये प्रोसेस जो है सबके लिए काम करने वाला है, चाहे फिर आपके पास प्रीपेड सिम है या फिर पोस्टपेड सिम है। Airtel की हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप घर पे बैठे बैठे फिजिकल सिम को eSIM में कन्वर्ट कर पाओगे। अगर आपको पता करना है कि आपके स्मार्टफोन में eSIM का सपोर्ट है या नहीं है, तो वो आप Airtel की Website पर जाके कर सकते हो। सो गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप ये वाला चेहरा पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का अमेजिंग कंटेंट आपको इस चैनल पे मिलता रहेगा। सो गाइस, चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और देख लेते हैं स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आप Airtel के फिजिकल सिम को eSIM में कन्वर्ट कर सकते हो। तो गाइस, eSIM में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले आपको Airtel thanks application को डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से। डाउनलोड करने के बाद मेक श्योर कर लीजिए कि आपके फोन में रिचार्ज है। रिचार्ज होना बहुत जरूरी है, उसके बाद ही आप प्रोसेस के लिए आगे बढ़ पाएंगे। और अपने सेम नंबर से इसमें लॉगिन कर लेना है। मैंने लॉगिन कर लिया है। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको शॉर्टकट्स का ऑप्शन मिल जाएगा। यहीं पे आपको मिल जाएगा अपग्रेड टू eSIM, इस पे आपको क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपकी डिटेल्स आ जाएगी, आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। अगर इस पे रिचार्ज नहीं है तो यहाँ पे आपको लिख के आ जाएगा कि भैया पहले रिचार्ज कर लो। उसके बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, get eSIM for this device और अनदर डिवाइस। आप दूसरे डिवाइस में भी eSIM को सेटअप कर सकते हैं। मैं इसी डिवाइस में करने वाला हूं तो this device कर देता हूं। और मैं आपको बता दूं कि जो फिजिकल सिम है वो अभी इस वाले डिवाइस में नहीं है, दूसरे डिवाइस में मेरा फिजिकल सिम है। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि फिजिकल सिम किसी और डिवाइस में पड़ा हुआ है और दूसरे डिवाइस में आप eSIM को रजिस्टर कर सकते हैं। तो मैंने this device कर लिया। उसके बाद यहाँ पे आपको 32 डिजिट की ई I D को एंटर करना है। ई I D कहां से मिलेगी तो आईफोन के लिए मैं आपको बता देता हूं। आपको आ जाना है सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाएगा जनरल अबाउट, और यहाँ पे आपको ई I D मिल जाएगी जो कि 32 डिजिट की होने वाली है। सो जैसे आप देख सकते हैं ये रही ई I D, इसको टैप एंड होल्ड करिए, कॉपी कर लीजिए और यहाँ पे आके इसको पेस्ट कर दीजिए। पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद आपको गेट eSIM वाया ओटीपी, आपके जो फिजिकल सिम है उस पर ओटीपी आने वाला है, कर दीजिए क्लिक और ओटीपी देख सकते हैं सक्सेसफुली सेंड हो गया है और मेरे दूसरे नंबर पे ओटीपी भी आ गया है। मैं ओटीपी एंटर कर देता हूँ। ओटीपी मैंने एंटर कर दिया है। प्रोसीड पे क्लिक करते हैं और जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे सेट हो गया है, सब कुछ रेडी है। अभी हमारा फिजिकल सिम eSIM में कन्वर्ट होने के लिए कुछ स्टेप्स का आपको ध्यान रखना है। सबसे पहला स्टेप यह है कि आपके पास वाईफाई का कनेक्शन होना चाहिए, मतलब आपके फोन में डेटा ऑन होना चाहिए क्योंकि इसमें इंटरनेट लगने वाला है। उसके बाद आपको ऐड eSIM टू डिवाइस में जाना है। सेटिंग में जाके मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ इसके अगला स्टेप क्या होने वाला है। और आपको ध्यान रखना है कि आप अपना फिजिकल सिम को रिमूव कर दीजिए, eSIM में नेटवर्क आ जाएंगे। तो अभी आना है आपको सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको मोबाइल सर्विसेज मिल जाएगी, इस पे आपको क्लिक करना है। तो ऐड eSIM का ऑप्शन मिल जाएगा। मैंने थोड़ा सा ऊपर कर दिया क्योंकि मेरा मोबाइल नंबर वो था वहां पे। तो ऐड eSIM पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपकी यहाँ पे प्रोफाइल आ जाएगी जो कि आपको ऐड करनी है। थोड़ा सा टाइम लगने वाला है। जैसे आप देख सकते हैं सेटअप eSIM Airtel का जो था मेरा फिजिकल सिम वाला जो मैंने अभी डिटेल्स डाली थी वो यहाँ पे रेडी हो चुका है। यहाँ पे आपको सेटअप eSIM पे क्लिक कर देना है और ये थोड़ा सा टाइम लगेगा एक्टिवेट होने में। जैसे ही एक्टिवेट हो जाएगा तो आपके फिजिकल सिम से नेटवर्क चले जाएंगे और eSIM में नेटवर्क आ जाएंगे। अभी थोड़ा सा प्रोसेस होने वाला है, मतलब एक दो मिनट का टाइम यहाँ पे लगने वाला है। तो जैसे आप देख सकते हैं Airtel eSIM is now active on this phone. तो इस फोन पे eSIM एक्टिवेट हो चुका है और जो मेरा फिजिकल सिम जो दूसरे फोन में पड़ा हुआ है उससे नेटवर्क ऑलरेडी जा चुके हैं। तो डन क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं लेबल को कि भाई कौन सा क्या नाम इसका रखना है। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ ट्रेवल ऐसे ही। तो डन करते हैं। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे आप देख सकते हैं ट्रेवल जो Airtel वाला है जिसको मैंने अभी ट्रेवल सेट करता है, टी का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख रहा है, इसमें नेटवर्क आ चुके हैं और मेरे फिजिकल सिम से नेटवर्क जा चुके हैं। और मैं यहाँ पे आपको एक और चीज बताना चाहूंगा, ये मेरा eSIM आ चुका है ट्रेवल वाला। इस पे जैसे मैं क्लिक करता हूं तो नीचे यहाँ पे आपको डिलीट eSIM का ऑप्शन मिल जाता है। भूल के भी आपको इस पे क्लिक नहीं करना है। और मैं बताना चाहूंगा कि 24 घंटे के लिए आपकी एसएमएस सर्विस बैन रहेगी। गाइस देखा आपने कितने सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करके आप बहुत ही इजीली eSIM में कन्वर्ट कर पाओगे। और अगर आप जियो के कस्टमर है तो ऑलरेडी वीडियो डाली हुई है, और अगर आप वोडाफोन के कस्टमर है तो कमेंट सेक्शन में बताइए, आपके लिए भी हम एक डेडिकेटेड वीडियो बना देंगे जिसमें हम ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आपको बता देंगे। अगर आपके पास eSIM कंपेटेबल हैंडसेट है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप डेफिनेटली eSIM को डाउनलोड करिए। वहां पे आपको बहुत सारे बेनिफिट मिल जाती है। सबसे बड़ा बेनिफिट तो आईफोन वालों को मिलता है कि आप अपने आईफोन में दो सिम चला सकते हैं, एक फिजिकल सिम और एक eSIM. सेकंड सबसे बड़ा बेनिफिट ये मिलता है कि बाई चांस आपका फोन चोरी हो गया है तो उस केस में eSIM आपका अंदर इनबिल्ट होता है तो उसको चोर निकाल नहीं पाएगा और उसको आप बहुत ही इजीली ट्रैक कर पाओगे। तो बस यही स्टेप्स को फॉलो करके आप कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आपके अभी भी कुछ क्वेश्चंस रह जाते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए, डेफिनेटली उसका आंसर हम कर देंगे। सो गाइस यही था इस वीडियो में। कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस टाइप का अमेजिंग कंटेंट आपको इस चैनल पे मिलता रहेगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए hashtag okay bye, be safe.